Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttar Pradesh metro rail corporation limited UPMRCL की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में और इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है इससे रिलेटेड जानकारी आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर या फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे जॉब रास्ता डॉट कॉम पर आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे यहाँ पर इसके फ्रेंड्स नोटिफिकेशन के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन जो है वो आपका जारी हो गया है। 20 मार्च 2024 से आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। 19 मार्च 2024 तक आपका ये पोर्टल ओपन रहेगा। आपका जो एडमिट कार्ड है वो 30 अप्रैल 2024 को जारी होगा और आपका जो प्रोविजनल डेट है रिटन एग्जाम के लिए वो आपका 11, 12 और 14 मई 2024 आपका यहाँ पर रहने वाला है। अब बात करते हैं इसके डिटेल नोटिफिकेशन की। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए Uttar Pradesh metro rail corporation limited का ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जिसमें फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट डेट्स आपको स्टार्टिंग में देखने को मिल जाती हैं। तो 20 मार्च 2024 से 19 अप्रैल 2024 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। 30 अप्रैल 2024 को एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और 11, 12 और 14 मई 2024 को आपका एग्जाम यहां पर कंडक्ट होने वाला है। अब यहाँ पर देखिए जो वैकेंसी है इसमें फ्रेंड्स एजुकेटिव और नॉन एजुकेटिव पोस्ट के लिए आपकी वैकेंसी जारी की गई है। साथ में फ्रेंड्स जो एज लिमिट है वो 1 मार्च 2024 को काउंट होगा। मिनिमम एज है 21 साल, मैक्सिमम एज है 28 साल। तो ये फ्रेंड्स यहाँ पर जो क्राइटेरिया है सभी पोस्ट के लिए रहेगा और आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो आपको अपर एज में छूट यहाँ पर मिल जाएगी। सबसे पहले है असिस्टेंट मैनेजर इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी। इसमें देखिए पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार रुपये सैलरी आपकी रहेगी। टोटल 11 वैकेंसीज हैं। बीई बीटेक आपके पास होना चाहिए electrical, electric and electronics engineering में, तो फ्रेंड्स आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। कम से कम 60% मार्क्स आपके होने चाहिए और रिजर्व कैंडिडेट के लिए 50% मार्क्स आपके यहाँ पर होने चाहिए। इसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर एस एन टी। इसमें भी फ्रेंड्स आपकी सैलरी पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार रुपये रहेगी। छः वैकेंसीज हैं। बीई बीटेक आपके पास होना चाहिए किसमें, इलेक्ट्रॉनिक्स में या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में 60% मार्क्स के साथ, और रिजर्व कैंडिडेट है तो 50% मार्क्स आपके होने चाहिए। असिस्टेंट मैनेजर ऑपरेशन की जो वैकेंसी है इसके लिए पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार रुपये सैलरी रहेगी। तीन वैकेंसीज हैं। बीई बीटेक आपका रिक्वायर्ड रहेगा इलेक्ट्रिकल में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में या उसके इक्विवेलेंट 60% मार्क्स के साथ अगर आप पास आउट हैं आप आवेदन कर सकते हैं।
इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर जो नेक्स्ट वैकेंसी है वो है असिस्टेंट मैनेजर IT की। इसमें देखिए सैलरी है पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार रुपये, तीन वैकेंसीज हैं। इसमें देखिए मास्टर डिग्री आपके पास होनी चाहिए कंप्यूटर एप्लीकेशन में या कंप्यूटर साइंस में या मास्टर ऑफ टेक्नोलॉजी में with specialisation in computer application, या फ्रेंड्स आपके पास बीई बीटेक है अगर आपके पास कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर इंजीनियरिंग में, तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके यहाँ पर होने चाहिए। असिस्टेंट मैनेजर अकाउंट्स की जो वैकेंसी है इसमें भी पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार रुपये सैलरी रहेगा। सीए आपको यहाँ पर जो है रिक्वायर्ड रहता है। असिस्टेंट मैनेजर आर्किटेक्ट की जो वैकेंसी है इसमें देखिए friends B Arch five year course आपसे यहाँ पर मांगा गया है। पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार रुपये सैलरी आपकी रहेगी, एक वैकेंसी यहाँ पर रहती है। Assistant manager human resource HR की जो वैकेंसी है इसमें देखिए पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार रुपये सैलरी है। फुल टाइम एमबीए एचआर या पीजीडीएम एचआर आपसे यहाँ पर रिक्वायर्ड रहेगा और इसमें दो वैकेंसीज आपकी रहती हैं। असिस्टेंट मैनेजर पब्लिक रिलेशन की जो वैकेंसी है इसमें आपकी एक वैकेंसी है, master of mass communication and journalism या फ्रेंड्स मास्टर इन जर्नलिज्म में सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ अगर आपने पास किया हुआ है आप आवेदन कर सकते हैं। और जो असिस्टेंट कंपनी सेक्रेटरी की वैकेंसी है इसमें आपकी एक वैकेंसी रहेगी, member of the institute of company secretary of India with minimum fifty percent marks आपका रिक्वायर्ड रहेगा और यहाँ पर भी सैलरी जो है वो पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार रुपये आपकी यहाँ पर रहेगी। अब बात करते हैं नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट की, जिसमें सबसे पहले है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल। इसमें सैलरी है आपकी तैंतीस हज़ार से सड़सठ हज़ार तीन सौ रुपये। इसमें देखिए तीन साल का डिप्लोमा रिक्वायर्ड रहेगा electrical electrical and electronics engineering में सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, पचास परसेंट आपका रिजर्व कैंडिडेट के लिए अट्ठासी वैकेंसीज आपकी यहाँ पर रहती हैं। जूनियर इंजीनियर एस एन टी में फ्रेंड्स चौवालीस वैकेंसीज हैं, यहाँ पर भी डिप्लोमा रिक्वायर्ड है तीन साल का इलेक्ट्रॉनिक्स में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ और फिफ्टी परसेंट मार्क्स रिजर्व कैंडिडेट के लिए, और यहाँ पर भी फ्रेंड्स तैंतीस हज़ार से सड़सठ हज़ार तीन सौ रुपये सैलरी आपकी रहेगी। इसके बाद जो वैकेंसी है S C T O station controller cum train operator, इसमें फ्रेंड्स तैंतीस हज़ार से सड़सठ हज़ार तीन सौ रुपये सैलरी है। टोटल एक सौ पचपन वैकेंसीज हैं। तीन साल का डिप्लोमा आपका रिक्वायर्ड रहेगा, किसमें, इलेक्ट्रिकल में, इलेक्ट्रॉनिक्स में या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ और फिफ्टी परसेंट मार्क्स है एस सी या एस टी कैंडिडेट के। इसके बाद फ्रेंड्स अकाउंट असिस्टेंट की जो वैकेंसी है इसमें सैलरी है पच्चीस हज़ार से इक्यावन हज़ार, आठ वैकेंसीज हैं। बीकॉम आपसे रिक्वायर्ड रहेगा सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ। ऑफिस असिस्टेंट एचआर की जो ये वैकेंसी है इसमें सैलरी है पच्चीस हज़ार से इक्यावन हज़ार रुपये, चार वैकेंसी है। तीन साल का या चार साल का ग्रेजुएशन आपने किसी भी डिसिप्लिन में किया हुआ है, सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। पीआरए की जो वैकेंसी है पब्लिक रिलेशन असिस्टेंट की, इसमें भी सैलरी है पच्चीस हज़ार से इक्यावन हज़ार, चार वैकेंसी है। बैचलर डिग्री आपसे मांगी गई है यहाँ पर किसमें, मास कम्युनिकेशन एंड जर्नलिज्म में या जर्नलिज्म फ्रॉम आपने गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन से किया है, सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ आप आवेदन कर सकते हैं।
इसके बाद है मेंटेनर पोस्ट, जो कि इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी है, उन्नीस हज़ार पाँच सौ से उनतालीस हज़ार नौ सौ रुपये सैलरी है। टोटल अठहत्तर वैकेंसीज हैं। आईटीआई, एनसीवीटी या एससीवीटी अप्रूव्ड अगर आपने किया हुआ है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में 60% मार्क्स के साथ आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और मेंटेनर एसएनटी की जो वैकेंसी है इसमें भी उन्नीस हज़ार पाँच सौ से उनतालीस हज़ार नौ सौ रुपये सैलरी है, छब्बीस वैकेंसी है। आईटीआई, एनसीवीटी या एससीवीटी अप्रूव्ड जो कि इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड में आपने की हो सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपको हैशटैग डबल देखने को मिलता है। देखिए जो हैशटैग डबल है इसका मतलब यहाँ पर यह कहा गया है कि जो पोस्ट कोड है सात और आठ, इनके लिए आईटीआई आपके पास होना चाहिए। हायर क्वालिफिकेशन जो है वो फ्रेंड्स इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है। ऐसे ही फ्रेंड्स जहां पर आपको सिंगल हैशटैग मिलता है जो कि पोस्ट कोड है ए वन टू वन थ्री, इसमें friend diploma in the relevant discipline जो आपसे मांगा गया है उसमें जो हायर क्वालिफिकेशन है वो आपकी यहाँ पर एलिजिबल नहीं होगी। इसके बाद आपसे कहा गया है candidate can apply for more than one post. अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन जो है फ्रेंड्स, जो क्लोजिंग डेट है आपकी उस दिन तक आपके पास कंप्लीट होनी ज़रूरी है, तो ही आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सिलेक्शन प्रोसेस दिया गया है। अब देखिए असिस्टेंट मैनेजर इलेक्ट्रिकल की जो वैकेंसी है या एसएनटी की जो वैकेंसी है, इसमें फ्रेंड दो स्टेज प्रोसेस होगा आपका। रिटन टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल एग्जाम आपका होगा। असिस्टेंट मैनेजर IT के लिए, अकाउंट्स के लिए या आपके आर्किटेक्ट के लिए, एचआर पोस्ट के लिए या पीआर पोस्ट के लिए, असिस्टेंट कंपनी सेक्रेटरी के लिए, इसके लिए भी टू स्टेज जो आपका प्रोसेस है, रिटन एग्जाम है जिसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और मेडिकल एग्जाम आपका होगा। जूनियर इंजीनियर के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका written test, document verification, medical exam होगा। स्टेशन कंट्रोलर के लिए written test, psycho aptitude test आपका होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल एग्जाम होगा। अकाउंट असिस्टेंट के लिए, ऑफिस असिस्टेंट के लिए या पीआर असिस्टेंट के लिए आपका रिटन टेस्ट है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है और मेडिकल एग्जाम आपका यहाँ पर होने वाला है। और जो मेंटेनर पोस्ट है आपकी, उसके लिए फ्रेंड्स जो सिलेक्शन है उसमें रिटन टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और मेडिकल एग्जामिनेशन आपका होने वाला है। अब यहाँ पर देखिए जो फ्रेंड्स आपकी जो जानकारी है वो आपके मेडिकल एग्जाम की वो आपको दी गई है। रिटन टेस्ट में आपसे क्या क्या पूछा जाएगा, तो देखिए objective type computer based test आपका होगा। इसमें फ्रेंड जो क्वेश्चन पेपर है वह इंग्लिश में हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में अवेलेबल होगा। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपके यहाँ पर होंगे जिसमें आपकी English language, general awareness, logical ability, quant और आपकी जो नॉलेज है डिसिप्लिन से, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे। अब आपकी जो पोस्ट कोड है एक से लेकर नौ तक और एक से लेकर छः तक, इसमें फ्रेंड्स देखिए एक सौ चालीस क्वेश्चंस आपके होंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स आपके यहाँ पर जो हंड्रेड क्वेश्चंस हैं, जो आपकी पोस्ट कोड है सात और आठ, उसके लिए आपके रहेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी वन थर्ड की, दो घंटे का ड्यूरेशन आपका होगा और कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। इसके बाद फ्रेंड्स जो कैंडिडेट सेलेक्टेड होंगे उनको psycho aptitude test, document verification के लिए, आईरिस वेरिफिकेशन के लिए, मेडिकल एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा। एग्जाम सेंटर सिर्फ आपके यूपी में होंगे, तो यूपी के जो सिटीज़ हैं वो आपको उसकी लिस्ट आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड ट्रेनिंग प्रोग्राम का जो आपकी फीस है वो आपको यहाँ पर दी गई है।
इसके अलावा फ्रेंड्स आपका यहाँ पर देखिए सैलरी आपको दी गई है। नीचे आने पर आपको फ्रेंड्स एज में छूट बताई गई है। तो अगर आप S C S T O B C है उत्तर प्रदेश के तो ही आपको यहाँ पर रिजर्वेशन मिलेगा। अगर आप यूपी के निवासी नहीं हैं तो आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये जानकारी आपको क्लियर होनी चाहिए कि कैंडिडेट जो यूपी डोमिसाइल के हैं उनको ही फ्रेंड्स जो रिलैक्सेशन है वो मिलता है, अदर स्टेट कैंडिडेट जनरल से ही अप्लाई करेंगे। फीस यहाँ पर ग्यारह सौ अस्सी रुपये रखी गई है जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी के लिए, और जो एससी एसटी कैंडिडेट है उनके लिए आठ सौ छब्बीस रुपये फीस यहाँ पर आपकी रखी गई है। फीस फ्रेंड्स आपको ऑनलाइन मोड में जमा करानी है, साथ में आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। इसमें आपको लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटो आपको अपलोड करनी होगी, सिग्नेचर आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको एक हैंड रिटन डिक्लेरेशन जो आपको यहाँ पर दिया गया है ये भी आपको अपलोड करना होगा। आई से लेके आप मी तक आपको आपकी सेल्फ हैंड राइटिंग में लिखना है, आपको सिग्नेचर करना है, डेट लिखना है, कैंडिडेट का नाम आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। इसके अलावा जो भी पॉइंट्स आपको यहाँ पर दिए गए हैं वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, और आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं तो एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए भी आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जितनी भी वैकेंसी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो मैंने आपको यहाँ बता दिए हैं। बाकी की जानकारी फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉब रास्ता डॉट कॉम पर जब जाएंगे तो वहां पर आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी देखने को मिल जाएगी। वहां पर जाकर आप डिटेल्स को वेरीफाई और चेक कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये अपडेट पसंद आई है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो इसके लिए लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.